तो आपके मन में यही क्वेश्चन आ रहा होगा, यही प्रश्न आ रहा होगा कि ईद क्या है, Ego क्या है, सुपर Ego क्या है। तो आज के इस वीडियो में हम इसी के बारे में जानने वाले हैं, ईद के बारे में जानेंगे, Ego के बारे में जानेंगे और सुपर Ego के बारे में जानेंगे। तो वीडियो को आखिरी तक देखिए और वीडियो कैसा लगा कमेंट करके अपना फीडबैक जरूर दीजिएगा। तो हम वीडियो को शुरू करते हैं। सबसे पहले अगर हम सिगमंड फ्रायड की बात करें, ठीक है, तो सिगमंड फ्रायड ने उनकी जो साइको एनालिटिकल पर्सनैलिटी थ्योरी थी, इस थ्योरी में उन्होंने ईद, Ego और सुपर Ego की बात की और क्या कहा इसके बारे में। Freud saw these three parts of the mind as the basis of human personality. कि फ्रायड ने क्या कहा कि मानव के जो मस्तिष्क है, उनका जो ब्रेन है, जो मन है, इसके जो तीन भाग हैं, कौन से भाग हैं? ईद, Ego और सुपर Ego, ठीक है। ये मानव व्यक्तित्व का, ह्यूमन जो पर्सनैलिटी है उसका बेस है, उसका आधार है। According to Freud, this concept could explain individual behaviour. कि फ्रायड के अनुसार यही अवधारणाएं व्यक्तिगत व्यवहार की व्याख्या कर सकती हैं। इसी के द्वारा हम किसी भी पर्सनैलिटी को, किसी भी इंडिविजुअल को जान सकते हैं, क्योंकि ईद, Ego और सुपर Ego ये क्या करती हैं, एक्सप्लेन इंडिविजुअल बिहेवियर की व्यक्तिगत व्यवहार की ये व्याख्या करती हैं, ठीक है। तो सबसे पहले इसको हम एक इमेज के माध्यम से समझते हैं, जानते हैं। तो आप सबको पता होगा कि आप जब भी कोई डिसीजन लेते हैं, ठीक है, तो आपके मन में इस तरह की चीजें चलती हैं, अच्छी भी चलती हैं, बुरी भी चलती हैं, और एक बैलेंस भी आपको देखने को मिलता है। जब भी आप कोई काम करते हैं तो मन का जो एक, एक अंदर से एक अच्छी आवाज आती है कि नहीं ये काम सही है, इसको करो। तो फिर एक अंदर का जो एक एविल होता है वो कहता है कि नहीं इसको मत करो, ठीक है। तो अंदर का जो एविल है हमेशा आपको गलत काम करने के लिए करता है, और अंदर का जो आप कह सकते हो कि एक देवता है, एक अच्छा इंसान जो है, वो आपको हमेशा सही काम करने के लिए कहता है, ठीक है। और दोनों के बीच में बैलेंस बनाता है आपका माइंड, ठीक है। तो इसी तरीके से आप अपनी लाइफ में आगे बढ़ते हैं। कई बार आप सही डिसीजन लेते हैं, कई बार आप गलत डिसीजन लेते हैं, ठीक है। तो मन में, हमारे दिमाग में अक्सर ये तीन चीजें हमें देखने को मिलती हैं। अंदर अच्छा भी है, ठीक है, अच्छा मन भी है, बुरा मन भी है, और एक मन ऐसा है जो दोनों में बैलेंस बनाकर चलता है, ठीक है। तो अगर ईद की बात करें तो ये हमारा बुरा मन है, ठीक है। सुपर Ego की बात करें तो ये हमारे अंदर का एक अच्छा मन है, एक अच्छा इंसान है। और Ego की बात करें तो ये दोनों में बैलेंस बनाकर चलता है। अक्सर आप कोई काम करते होंगे, ठीक है, तो मान लो आप कोई गलत काम कर रहे हो, तो अंदर से जो आपका ईद है कहता है कि नहीं तुम्हें करो, तुम्हें करो, तुम्हें अभी करना है। सुपर Ego है उस काम को करने के लिए मना करता है, और Ego की बात करें तो बैलेंस बना के चलता है कि प्रायोरिटी देखता है, करना चाहिए या नहीं करना चाहिए। तो ये भी आपको ये देखता है कि नहीं ये काम है गलत है, मत करो, अभी मत करो, ठीक है। तो कहीं ना कहीं Ego इन चीजों के बीच में बैलेंस बनाकर चलता है। तो हम सबसे पहले जानते हैं ईद के बारे में, ठीक है।
तो इतना तो आपको समझ में आ गया होगा कि ईद क्या है, एक बुरा मन है हमारे अंदर का, ठीक है। So what is id? The id is the most basic part of the personality की ईद व्यक्तित्व का सबसे मूल हिस्सा है। It is also represent our most animalistic urges like the desire for food and sex, कि हमारे सबसे पशुवत इच्छाओं का भी प्रतिनिधित्व करता है, जैसे भोजन और सेक्स की इच्छा, ठीक है। तो अगर हम ईद की बात करते हैं तो ईद क्या है? आप जब भी कोई काम करते हैं, ठीक है, चाहे बुरा भी काम अगर करते हैं तो ईद कहता है तुम कर डालो, मतलब तुम इसके बारे में सोचो समझो नहीं। तुम्हें अगर भूख लग रही है तो तुम खाना खाओ, चाहे चुरा के खाना पड़े, चाहे कैसे भी खाना पड़े, तुम्हें तुम खाना खाओ। तुम्हें पैसे की जरूरत है, ठीक है, तो ईद तुम्हें कहेगा कि नहीं तुम जाओ, ऐसा करो, पैसे घर से नहीं मिल रहे, तुम चुरा लो, ठीक है। तो ईद क्या है, यहाँ पर हम अगर चीजें देखें तो यहाँ पे क्या चीजें हैं कि बिना सोचे समझे इंसान जो काम कर रहा है। अक्सर हम छोटे बच्चों को भी आप देख सकते हैं कि छोटे बच्चों को अगर आप देखोगे कि एक, एक साल का बच्चा है, दो साल का बच्चा है, उसके सामने कोई चीज है, अगर आप उस बच्चे को नहीं दोगे तो बच्चा रोने लगता है, ठीक है। और कब तक रोता है? जब तक आप वो चीज उसके हाथ में नहीं दे रहे थे। तो बच्चे का क्या है कि उसकी जो नीड है इतनी ज्यादा स्ट्रांग होती है कि जब तक वो चीजों को पाए ना तब तक उस चीज को छोड़ता नहीं है, रोने लगता है। इसी तरीके से जो लोग क्रिमिनल एक्टिविटीज में होते हैं वो भी क्या करते हैं, अपने स्वार्थ के लिए, अपने फायदे के लिए वो गलत काम कर देते हैं, ठीक है। वो ये नहीं सोचते कि सामने वाले का अच्छा होगा बुरा होगा, कुछ नहीं, उनको सिर्फ करना है तो करना है, क्योंकि उनकी जो नीड है उन पर बहुत ज्यादा हावी है, ठीक है। तो एक तरह से जो ईद है हमसे गलत काम भी करवा देता है, इसमें सोच समझ नहीं होती, बस आपकी नीड जो है वो ज्यादा मायने रखती है, ठीक है। The Eid seeks instant gratification for our wants and need, कि ईद हमारी इच्छाओं और जरूरतों के लिए तत्काल संतुष्टि चाहता है। कि आपकी इच्छा हुई, आपको पैसे चाहिए तो आपको अभी चाहिए, चाहे कैसे भी आपको आ, मिले, ठीक है। आपको आ, खाना चाहिए आपको अभी चाहिए, अच्छा आपको कैसे भी खाना मिले, छीन के मिले, कैसे भी मिले, लेकिन आपको आपकी जो वांट्स हैं उसकी संतुष्टि अभी होनी चाहिए, ठीक है। If these needs or wants are not met, a person can become tense and angry. कि यदि ये जरूरतें या इच्छाएं पूरी नहीं होती तो व्यक्ति क्या होता है, तनावग्रस्त हो जाता है, चिंतित हो जाता है, क्रोधित हो जाता है। तो अक्सर ईद जो है हमें गलत काम करने पे मजबूर करता है। तो अक्सर अगर आप देखेंगे कि जो क्राइम एक्टिविटीज में जो लोग होते हैं उनका ईद ज़्यादा हावी होता है, और अब छोटे बच्चों को भी देखते हैं तो वहाँ पे भी ईद हमें ज़्यादा हावी देखने को मिलता है कि जब तक नीड पूरी नहीं होती तब तक क्या होता है कि बच्चा रोने लगता है। और कोई criminal activity sorry criminal activities में होता है तो जब तक ये अपनी इच्छा की पूरी नहीं, पूर्ति नहीं कर देता, ठीक है, तब तक ये उन चीज़ों को करता रहता है, ठीक है, सोचता समझता नहीं है। एग्जाम्पल के लिए जैसे for example a hungry baby cried until he was fed, कि उदाहरण के लिए एक भूखा बच्चा तब तक रोता है जब तक उसे खिलाया नहीं गया हो, ठीक है।
फिर हम बात करते हैं धीरे धीरे जो एक छोटा बच्चा है बड़ा होता है, ठीक है, सोचने लगता है, समझने लगता है, ठीक है, तो फिर Ego की आ जाती है जो एक बैलेंस क्रिएट करता है, ठीक है, एक बैलेंस बनाता है। So the ego deals with reality, trying to meet the desire of the id in a way that socially acceptable in the world, कि Ego दुनिया में सामाजिक रूप से स्वीकार तरीके से ईद की इच्छाओं को पूरा करने की कोशिश करते हुए वास्तविकता से संबंधित है। अब क्या है कि आपको पैसा चाहिए, ठीक है, आपकी, आपको जरूरत है पैसे की, आपको पैसा चाहिए, लेकिन अभी आपके पास पैसा नहीं है, ठीक है, तो आपका ईद कहेगा कि नहीं तुम ऐसा करो घर में चुरा लो पैसा, क्या करो चुरा लो, ठीक है। लेकिन अब धीरे धीरे जब हम Ego की तरफ आते हैं, बच्चा धीरे धीरे बड़ा होता है, ठीक है, एक फिफ्टीन ट्वेंटी इस एज में पहुँचता है, ट्वेंटी ट्वेंटी फाइव, तो अंदर से एक और आवाज आती है कि नहीं ऐसा करो, तुम्हारे घर से, घर में मम्मी पापा आ जाएँगे तो तुम ऐसा करो उनसे पैसे मांग लो। तो कहीं ना कहीं चीजें बैलेंस करके Ego जो है चलता है, मतलब अच्छा मन और बुरा मन दोनों में बैलेंस करके चलता है। तो बहुत बार हम सही डिसीजन भी लेते हैं, लेकिन कई बार जब हमारी नीड्स कुछ ज़्यादा हावी हो जाती है तो हम ऐसा, हम सोचते हैं कि चलो कोई नहीं, अब मम्मी पापा नहीं है तो ऐसा करते हैं हम पैसे निकाल लेते हैं तुरंत, और जब मम्मी पापा आएँगे तो हम उनको बता देंगे। इस तरह की भी चीज़ें। तो Ego में सही काम भी होते हैं और अक्सर कई बार ज़रूरतें ज़्यादा हाई होती हैं तो आप गलत चीज़ें भी कर देते हैं, ठीक है। This may mean delaying gratification and helping to get rid of the tension the id feel if a desire is not met right away. कि इसका मतलब हो सकता है कि संतुष्टि में देरी करना, कि चलो अभी कुछ नहीं तो थोड़ी देर बाद मिल जाएगा, और उस तनाव से छुटकारा पाने में मदद करना जो ईद महसूस करता है अगर इच्छा तुरंत पूरी नहीं हुई तो। तो ईद क्या है कि नहीं मुझे अभी चाहिए, ठीक है। Ego कहता है कि नहीं ऐसा करो तुम थोड़ा इंतजार कर लो ताकि तुम्हें गलत स्टेप ना उठाना पड़े, ठीक है। The ego recognizes that other people have need and wants to, and being selfish is not good in the long run. कि Ego पहचानता है कि अन्य लोगों की जरूरतें और इच्छाएँ भी हैं और स्वार्थी होना होना लंबे समय में अच्छा नहीं है। ईद की बात करें तो हमें पूरा स्वार्थी बना देता है, लेकिन Ego की बात करें तो हमें स्वार्थी होने से रोकता है कि नहीं तुम गलत डिसीजन मत लो, ठीक है, तुम वेट करो, ठीक है, तुम वेट करो, अपने पेरेंट्स का वेट करो ताकि तुम्हें चीजों को चुराना ना पड़े। तुम गलत काम मत करो। किसी ने तुम्हें अगर गाली दी, किसी ने तुम्हें अगर मारा, तो ये जरूरी नहीं कि तुम उसको गाली दो, तुम मारो, तुम जाके उनके पेरेंट्स उनकी शिकायत कर दो, ठीक है, टीचर से जाके बोल दो। तो गलत स्टेप मत उठाओ। Ego इस चीज को कहीं ना कहीं बैलेंस करता है। अगर मान लो आपको किसी ने मारा तो Ego ईद क्या कहेगा, मार दो उसको जाके, लेकिन Ego क्या कहेगा, नहीं उसको डायरेक्ट हाथ उठाना ठीक नहीं है, उसके पेरेंट्स से बोलो, टीचर से बोलो, ठीक है। तो कहीं ना कहीं Ego जो है वो गलत काम को करने से रोकता है। आपके मन से अंदर से आवाज आती है कि नहीं ये चीजें गलत है, नहीं करना चाहिए, ठीक है। लेकिन कई बार ऐसा भी होता है कि वो बैलेंस बनाते बनाते आप गलत चीजें कर जाते हो, ठीक है। एग्जाम्पल के तौर पे Sana wanted to have her mother's necklace but knew that her mother would be angry if she look it without asking, sorry took it without asking, so she asked her mother if she could wear it. कि सना अपनी माँ का हार लेना चाहती है लेकिन जानती थी अगर उसने बिना पूछे इसे लेगी तो उसकी माँ नाराज हो जाएँगी, इसलिए उसने अपनी माँ से पूछा कि क्या वह इसे पहन सकती हैं, ठीक है। लेकिन अगर ईद यहाँ पे होता तो हार क्या करता, तुरंत चुरा लेता। लेकिन अगर Ego की बात करें तो सना ने सोचा कि नहीं अगर लूँगी तो कहीं ना कहीं रिजल्ट भी सोचा गया कि लूँगी तो मदर गुस्सा हो जाएगी, इसलिए उनसे पूछना चाहिए, ठीक है। फिर अगर हम बात करते हैं अपने अंदर के अच्छे मन की, जिसको हम क्या कह रहे हैं, सुपर Ego, तो यहाँ पे जो हाई मोरालिटी देखने को मिलती है, हाई वैल्यूज देखने को मिलते हैं, ठीक है। The super ego develops last, कि इंसान धीरे धीरे जब आगे बढ़ता है, ठीक है, तो लास्ट में जो सुपर Ego वाला जो स्टेज है उसमें डेवलप होता है, ये चीजें उसमें डेवलप होती है कि जो सही है वो सही है, जो गलत है वो जो गलत है, ठीक है। चाहे कुछ भी हो गलत गलत रहेगा, इसलिए हमें सही के रास्ते पे चलना है। जो सोशल वैल्यूज हैं, जो सोशल नॉर्म्स हैं, जो सोशल आइडियल्स हैं, हमें उसको फॉलो करना है, ठीक है। गलत चीजें हमें बिल्कुल नहीं करनी। So it is based on morals and judgement about right and wrong, कि ये सही और गलत के बारे में नैतिकता और निर्णय पर आधारित होता है। Okay, the super ego represent the rules of the society. यह समाज के नियमों का प्रतिनिधित्व करता है कि जो सोशल रूल्स हैं उसी को फॉलो करना है, कोई भी ऐसा काम नहीं करना जो सोशल रूल्स के अगेंस्ट हो, जो सच्चाई के खिलाफ हो, जो गलत रास्ते पर लेके चलता है। तो Ego में थोड़ी बहुत गलत स्टेप पे लोग जा सकते हैं, ठीक है, लेकिन सुपर Ego में नहीं, जो सही है सिर्फ उसी को फॉलो करना है। It is function is to control the impulses of the id by using the rules of society. इसका कार्य समाज के नियमों का प्रयोग कर ईद के आवेगों को नियंत्रित करना है कि नहीं, अगर आपको पैसे चाहिए लेकिन आपके पास पैसे नहीं है तो कोई बात नहीं, आप पैसे नहीं है तो आप मेहनत करो, पैसे कमाओ, लेकिन आपको पैसे चुराने नहीं है, ठीक है। आप क्या करो, मेहनत करके पैसे कमाओ, आप मांगो मत, आप चुराओ मत, आप खुद से एफर्ट करो। तो यहाँ पे अगर सुपर Ego माइंड का वो स्टेज है जो हमें बुद्ध बना देता है, जो हमें महावीर बना देता है, इस तरह का जो ह्यूमन को ह्यूमन, ह्यूमन से ऊपर उठा देता है, एक तरह से देवता वाला जो हम कह सकते हैं कि मनुष्य के अंदर का जो देवता है, एक ईमानदार पुरुष है, ठीक है, एक अच्छा इंसान है, वो सुपर ईगो है, ठीक है। तो ये अक्सर ये हमें हमेशा अच्छी राह पे ले जाता है, हमसे अच्छे काम करवाता है, हमें बुरी आदत से दूर करता है, ठीक है। तो हमें क्या समझ में आया कि हमारे जो माइंड है, जो फ्रायड फ्रायड के अकॉर्डिंग कि तीन इसमें स्टेज होती हैं। ईद जो हमारे अंदर का जो बुरा इंसान है, जो हमसे बुरा काम करवाता है, सुपर ईगो जो हमारे अंदर का एक अच्छा इंसान है, अच्छा मन है, जो हमेशा हमें सत्य के रास्ते पे ले जाता है, सही के रास्ते पे ले जाता है, सही काम करने के लिए कहता है, और ईगो दोनों में बैलेंस बनाकर चलता है, ठीक है। तो आपको ये वीडियो कैसा लगा कमेंट करके जरूर बताइएगा। आप सबका बहुत बहुत धन्यवाद।